हंडिया थाना क्षेत्र के रसार गांव में हाईवे पर बाइक सवारों को बचाने में सवारियों से भरी बस पलट गई। हादसे में बाइक पर सवार तीन लोगों समेत बस में सवार कई लोग घायल हो गए हैं। कोतवाली क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले रसार गांव में हाईवे पर एक दुखद हादसा हुआ, जहां दिल्ली से एक बस बिहार जा रहे चार लोगों के परिवार को ले जा रही बाइक से टकरा गई। यात्रियों को बचाने के प्रयास में चालक ने नियंत्रण खो दिया और बस पलट गई, जिससे एक व्यक्ति की मौत हो गई और छह अन्य गंभीर रूप से घायल हो गए। घायलों को तुरंत सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र ले जाया गया, जहां उन्हें तुरंत चिकित्सा सुविधा दी गई। ये हंडिया पुलिस स्टेशन के अधिकार क्षेत्र में आता है और राष्ट्रीय राजमार्ग के पास स्थित है, जो अब दुर्घटनाओं के लिए हॉटस्पॉट बन गया है। हर दिन इन सड़कों पर अनगिनत दुर्घटनाएं होती हैं, जिनमें कई जानें चली जाती हैं और अपने पीछे विनाश का निशान छोड़ जाती हैं। रसर गांव अब हादसों का पर्याय बन गया है और हंडिया पुलिस के लिए चिंता का सबब बन गया है।